Hello everyone, Agra university B Ed first year का एग्जामिनेशन हो चुका है। अभी हम लोग आपको जो है आपके जो first paper childhood and growing up हुआ है उसका की बताएंगे, Answer Key क्या आप लोग के कौन कौन से किसके आंसर होंगे, तो आप इससे अपना मैच कर सकते हो। मैं आपको बता दूं कि जो कंफर्म आंसर होगा वही मैं बताऊंगी, जहां पे डाउट होगा वो भी मैं आपको बताते चलूंगी कि इस क्वेश्चन में यहाँ पे डाउट है, जिससे कि आप ज्यादा से ज्यादा क्लोज यानी एग्जैक्ट मार्क्स अपना जो है समझ सको कि आपका कितना आ रहा है आपके इस Answer Key को मैच करने के बाद। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन का आंसर अलग लगता है तो कमेंट करके बता सकते हैं आप लोग विदाउट एनी हेजिटेशन, और हम लोग जो है यहाँ पर Answer Key देखने वाले हैं। आप लोगों ने ही खुद ही कमेंट करके कहा है कि बहुत सारा क्वेश्चन हमारे पीडीएफ से मैच कर गया है, तो ये अच्छी बात है। अब कल का एग्जामिनेशन के लिए भी आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा टेलीग्राम पर, और ये भी पेपर आप लोगों को टिक लगा हुआ पेपर भी टेलीग्राम पे दिया जाएगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, जिससे कि आपको वहां पे मटेरियल और आपको पीडीएफ दिया जा सके। चलिए सबसे फर्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर देख रहे हो, भारतीय समय में कितने प्रकार की रूढ़ियां हैं? तो बिल्कुल रूढ़िवादी यानी कि स्टीरियोटाइप का मीनिंग ही समझा दिया गया था, तो बिल्कुल आप कर सकते हो, दोनों हो जाएगा, सकारात्मक और नकारात्मक। विविधता के विभिन्न प्रकार क्या हैं? तो यहाँ पे ऑल हो जाएगा। विविधता यानी डाइवर्सिटी, हम किस किस तरह से अलग है, धार्मिक लेवल पे, लैंग्वेज लेवल पे, कास्ट यानी डी। ये क्वेश्चन भी आप लोगों का था। समाजीकरण द्वारा बालक का व्यवहार हो जाता है रेक्टिफाई यानी परिमार्जित, सोशलाइजेशन से ये चीजें होती हैं। चलिए फोर्थ नंबर, बालक का व्यवहार परिमार्जित हो जाता है। देखो वही क्वेश्चन को अपोजिट करके पूछ दिया है, चलो ठीक है, हमारे हमें क्या, हमें तो मार्क्स मिलेगा। समाजीकरण बिल्कुल। रूढ़िबद्ध धारणा के प्रकार हैं, Kinds of stereotypes are gender stereotype, racial stereotype, cultural stereotype. Yes, तीनों होते हैं, तो आंसर हो गया डी नंबर। सोशलाइजेशन से इस बार क्वेश्चन बहुत पूछा है और पीवाईक्यू से क्वेश्चन बहुत सारे आए हैं। अनाथ बच्चों के सामने चुनौतियां होती हैं, ये भी आपका आंसर डी होगा। तीनों चुनौतियां अनाथ बच्चों के सामने देखने को मिलती है। संप्रत्यय विकास का उच्चतम स्तर है, देखो संप्रत्यय यानी कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट का सबसे उच्चतम स्तर यहाँ पे जनरलाइजेशन हो जाएगा। अगर आपको किसी क्वेश्चन में अलग आंसर लग रहा है कमेंट करके बताना। बालक के सामाजिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका होती है, यहाँ पर भी आप लोग का ऑल हो जाएगा, इन तीनों की होती है। और ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है, ये क्वेश्चन रिपीट भी है, तो रिपीट वाला क्वेश्चन कर लोगे उसमें मार्क्स मिलेगा आप लोगों को। सामाजिक विकास का अर्थ है आप लोग का सी, ये तो पीडीएफ में स्टार्टिंग ही में दिया हुआ था। नेक्स्ट हो जाएगा सामाजिक अधिगम सिद्धांत दिया गया है, ये मैंने आप लोग को जब Childhood का दिया था तो भी बताया था पीडीएफ की, ये क्वेश्चन याद रखना, सामाजिक अधिगम सिद्धांत बंडूरा ने दिया है।
इलेवन, प्याजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में कितनी अवस्थाएं होती हैं? तो चार हैं। शैशवावस्था होती है, मैंने बताया था कि ये वाला क्वेश्चन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग करना, इस ऑप्शन में जीरो से पांच साल है। बीए कहीं कहीं पे जो साइकोलॉजिस्ट हैं उन्होंने जीरो से पांच साल दिया है, कॉलेसनिक और बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट का मैंने नाम आपको बताया था, तो यहाँ पे आंसर ए नंबर हो जाएगा। क्रोध सहायक है, ये आप लोग का पीवाईक्यू से। देखो इसमें ना मैं मैंने खुद आपको बताया था कि इसका आंसर जो है एनॉयंस यानी दुख होगा, दुख भी होता है, बट इसके अनुसार जो मुझे लग रहा है बी ज्यादातर सुटेबल लग रहा है, लेकिन अगर आपने दुख भी किया है तो वो भी ठीक है, इसको हम थोड़ा सा डाउट में छोड़ेंगे इस वाले क्वेश्चन को, ठीक है। कोलबर्ग के अनुसार एक शिक्षक बालकों का नैतिक विकास कर सकता है। Kohlberg theory, Piaget theory, Erikson की थ्योरी से क्वेश्चन भर भर के दे दिया है, तो यस बच्चा सी आ, सी हो जाएगा, involving them in a discussion on ethical values, तो डेवलप कर सकता है। किशोरों की शिक्षा के लिए आवश्यक है, मैंने बताया था, ये भी आपका पीवाईक्यू है। सेक्स एजुकेशन करना है, टिक यही होगा। सदाचारी शिक्षा हमें पता है कि होता है, मोरल एजुकेशन भी पता है होता है, लेकिन किशोरावस्था के लिए जो ज्यादा डिमांड होती है वो सेक्स एजुकेशन की होती है, जो कि नहीं दिया जाता है, तो इसका आंसर ए नंबर रहेगा। बालक का मानसिक स्वास्थ्य निर्भर करता है, तो तीनों पे आंसर डी नंबर। कोलबर्ग के अनुसार नैतिक विकास के कितने स्तर है, लेवल पूछ रहा है, देखो स्टेजेस और लेवल अलग अलग है, तो यहाँ पे लेवल पूछा है तो आंसर हम थ्री करेंगे, और वैसे भी छह ऑप्शन में नहीं है, स्टेजेस स्टेजेस हमारे छह होते हैं, तो आंसर हो गया थ्री। जन्म के समय बच्चे का रोना, बच्चे को रुलाया जाता है, आप देखते होंगे कि बच्चा अगर जन्म लेता है नहीं रोता है तो डॉक्टर उसके पीठ पर जो है थपथपाते हैं, तो वो इसलिए होता है कि बच्चे का स्टिमुलेट्स ब्रीदिंग प्रोसेस जो है सही से चले, इसलिए। रक्त प्रवाह, दर्द का सूचक, भूख का सूचक अलग है, सबसे पहले श्वसन यानी ब्रीदिंग के लिए होता है। वृद्धि एवं विकास दर्शाता है, ये सी नंबर होगा। विकासात्मक कार्य का प्रत्यय दिया गया है, ये भी आपका पीवाईक्यू से है, having having Hurst. Douglas M Holland के अनुसार संघर्ष का अर्थ है, इसका आंसर भी डी नंबर हो जाएगा। इच्छाओं के टूटने पर किस प्रकार के समायोजन होते हैं, हमारा डिजायर किसी तरह का टूटता है तो हमारा इमोशनल एडजस्टमेंट होगा। किसकी परिभाषा है, समायोजन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने वातावरण के बीच संतुलित संबंध रखने के लिए व्यवहार में परिवर्तन करता है, गेट्स एंड अदर्स। किसने कहा है मानसिक स्वास्थ्य मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान वह है विज्ञान है जो मानव कल्याण के विषय में बताता है और मानव संबंधों के समस्त क्षेत्रों को प्रभावित करता है। इसका आंसर क्रो एंड क्रो होगा। मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान के जन्मदाता हैं, यहाँ पे बियर्स हो जाएगा। I think ये क्वेश्चन भी पीवाईक्यू में था। मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक होंगे, तो ये भी आप लोग का डी।
समायोजन प्रक्रिया की विशेषताएं नहीं है, समझ लो नहीं पूछा है, निगेटिव क्वेश्चन है। This is not a positive process. ये बोल रहा है कि समायोजन एक सकारात्मक प्रक्रिया नहीं है, तो यही जो है समायोजन का निगेटिव होगा, क्योंकि पूछ रहा है कि कौन सा इसमें से नहीं होगा, इसलिए ए नंबर होगा। देखो निगेटिव वाले क्वेश्चन में मैंने पहले ही बोला था कि थोड़ा सा रुकना, फिर सोचना समझना, तब टिक करना। तार्किक एवं समस्या समाधान योग्यता जैसे क्षमताएं किससे संबंधित है? कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास। बालकों की वृद्धि एवं विकास में होते हैं, दोनों होता है, ये भी बताया गया था, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। बाल्यावस्था को कहा जाता है गोल्डन एज। गोल्डन एज कुछ लोग बोलेंगे यूनिक पीरियड ऑफ लाइफ है, लेकिन हाँ स्वर्णिम अवस्था सबसे ज्यादा बोला जाता है। निम्न में से कौन समाजीकरण का अभिकरण नहीं है? पुस्तकें, नहीं वाला क्वेश्चन आ रहा है। बालक के विकास के क्षेत्र हैं, तीनों हो जाएगा, डी नंबर। एकदम फटाफट मैच कर लेना क्योंकि क्वेश्चन ठीक आया, अच्छा है, इजी है, मतलब इजी ज्यादा क्वेश्चन है, कुछ कुछ क्वेश्चन मॉडरेट है। बालक के समाजीकरण में बाधक तत्व कौन कौन से हैं? तो यहां पे भी आपका डी हो जाएगा। थर्टी फोर, किसने कहा समाज सामाजिक संबंधों का जाल है? ये भी आपका पीवाईक्यू से है, मैकाइवर। यह परिभाषा किसने दी? किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान और विरोध की अवस्था, स्टेनले हॉल। ये तो हम लोग एकदम रट गए हैं ना। शर्म तथा गर्व जैसी भावनाओं का विकास किस अवस्था में होता है? ये आप लोगों को मैंने बताया भी था, Childhood हो जाएगा। ठीक है, दिख रहा है ना सभी को, टिक करते हुए चलना। The process of adjustment is, adjustment कैसा प्रोसेस है? देखो आप लोगों ने इसमें ऑल किया होगा, मुझे पता है ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन बच्चे जो है ऑल किए होंगे, लेकिन इसका आंसर डायनेमिक होगा क्योंकि एडजस्टमेंट का प्रोसेस स्टेबल नहीं होता है। मेंटल मान भी सकते हैं लेकिन स्टेबल नहीं होता है, इसीलिए इसका आंसर जो है हम लोग डायनेमिक होगा, ये कंफर्म है वैसे इसका आंसर। अंगूर खट्टे हैं, यह कथन किस मनोरचना का है? रेशनलाइजेशन है, ये एकदम अच्छा उदाहरण है रेशनलाइजेशन का। किस अवस्था में शारीरिक विकास तीव्र गति से होता है? देखो इस वाले क्वेश्चन में आप बोलोगे मैम किशोरावस्था, एक्चुअली में इन्फेंसी यानी शैशवावस्था और किशोरावस्था दोनों में शारीरिक विकास तीव्र गति से होता है, लेकिन जब हम कंपेयर करेंगे तो हमारा इन्फेंसी जो है ज्यादा उसमें जीत जाएगा, उन्नीस और बीस वाला फर्क होगा, इसीलिए हम इन्फेंसी करेंगे। निम्न में से कौन सा वृद्धि एवं विकास का प्रथम चरण है? तो ये फिजिकल डेवलपमेंट, सबसे फर्स्ट स्टेज शारीरिक विकास होता है। समाजीकरण के साधन हैं, तो ये भी हो जाएगा ऑल।
निम्न में से कौन सा लक्षण कुसमायोजित बालक का नहीं है? देखो यहाँ पे बोला है कि कुसमायोजित यानी मेल एडजस्टमेंट बच्चे का नहीं है, ठीक है, तो ये हो जाएगा do not get distracted easily, जबकि ये होते हैं, है ना, तो ये नहीं में आएगा। शीघ्र विचलित ना होना, क्योंकि यहाँ पे समायोजित बच्चे का नहीं पूछा है, कुसमायोजित बच्चे का पूछ दिया है, तो ये क्वेश्चन ट्विस्ट कर दिया है, थोड़ा सा घुमा दिया है ताकि आप लोग फंस जाओ ऐसे क्वेश्चन में, इसीलिए इसका आंसर बी है। यही थोड़ा सा मॉडरेट गया है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन कुछ दिए हैं इसमें। समस्या समाधान का प्रथम चरण है आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम, ये करवाया भी गया है। किस अवस्था को मिथ्या परिपक्वता का समय भी कहा जाता है? अडल्टहुड। संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से जुड़ा है? एडो संवेगात्मक क्रांति यानी एडोलेसेंस। मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान नियमों का समूह है जो व्यक्ति के स्वयं तथा दूसरों के साथ शांति से रहने के योग्य बनाता है, कॉलिस्निक। बालक के कुसमायोजन का कौन सा कारण नहीं है? नहीं पूछ रहा है कि कौन सा कारण इसमें नहीं होगा, तो माता पिता का अच्छा व्यवहार कुसमायोजन का कारण नहीं होगा, बाकी सारे कारण हैं, तो आंसर ये होगा। ये थोड़ा सा ट्विस्ट करके क्वेश्चन दिया है, मुझे पता है इसमें फंसे हो गए आप लोग। कुसमायोजन के तत्व नहीं है, इसमें से कौन सा कुसमायोजन का तत्व नहीं होगा? तो हैप्पीनेस, क्योंकि फ्रस्ट्रेशन, टेंशन ये कुसमायोजन के मेल एडजस्टमेंट के तत्व एलिमेंट कहे जाते हैं, हैप्पीनेस नहीं है, तो आंसर ए नंबर होगा। थोड़ा सा ये ट्विस्ट किया, ये तीन चार क्वेश्चन ना कुसमायोजन से घुसाया है। बालक के मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करने वाले कारक है, यहां पर आपका हो जाएगा डी, तीनों अच्छे वे में प्रभावित करने वाले। संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? जीन पाइगेट। संज्ञानात्मक विकास की प्रथम अवस्था है सेंसरी मोटर स्टेज, पूरी तरीके से पियाजे के थ्योरी से भर भर के दिया और बहुत इजी इजी क्वेश्चन दिया है। संवेदी पेशी अवस्था का काल होता है सेंसरी मोटर स्टेज का जीरो टू टू इयर्स। मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादक है मनोसामाजिक यानी कि एरिक्सन। मूर्त संक्रियात्मक काल होता है यानी कॉन्क्रीट एज, तो सात से बारह, कहीं सात से ग्यारह रहता है, कहीं सात से बारह रहता है, यहाँ सात से बारह दिया है। कुसमायोजन से बचने के उपाय हैं, युक्ति हैं, यहाँ पे डी हो जाएगा। किशोरावस्था के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है, डी सी हो जाएगा। ये क्वेश्चन आप लोग का पीवाईक्यू से है। नैतिक विकास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? नैतिक विकास यानी मोरल डेवलपमेंट, कोलबर्ग।
बालकों की अच्छी मानसिक स्वास्थ्य हेतु माता पिता को किसने किससे बचना चाहिए? ओवर प्रोटेक्शन, बच्चे को ओवर प्रोटेक्ट नहीं करना चाहिए। उत्तम मानसिक स्वास्थ्य हेतु व्यक्ति को क्या विकसित करना चाहिए? डी, तीनों। मानव विकास को प्रभावित करने वाले तत्व हैं दोनों, यानी आंसर सी। किशोरावस्था की विशेषताएं हेतु कौन सा शब्द सर्वोत्तम है? चेंज, क्योंकि किशोरावस्था में हर तरह का चेंज होता है, सामाजिक, मानसिक, शारीरिक, हर तरह का चेंज, इसीलिए चेंज जो है किशोरावस्था को अच्छी तरीके से डिपिक्ट करेगा। एरिक्सन के अनुसार मनोसामाजिक विकास की अवस्थाएं कितनी हैं? आठ। एरिक्सन के अनुसार परिपक्वता की आयु है, परिपक्वता यानी एडल्टहुड तीस से साठ। सामाजिक विकास की प्रक्रिया सर्वप्रथम कहां पर होती है? परिवार, फैमिली। समाजीकरण की प्रक्रिया है, आप लोगों का आंसर हो जाएगा डी, ऑल। निम्नलिखित में से कौन समाजीकरण की प्रक्रिया में सहायक है? सहायक है पूछा तो पीयर ग्रुप यानी कि साथी, फ्रेंड्स, ठीक है, बाकी तो पाठ्य सामग्री योग है। समाजीकरण को प्रोत्साहन किससे मिलता है? पुरस्कार एवं दंड से, अनुकरण से, सामाजिक पहचान से, उपरोक्त सभी, इन तीनों से मिलता है। प्रोत्साहन पूछ रहा है मतलब आप और ज्यादा इनकरेज आपका किससे होगा, तो आपको आपको उसमें गिफ्ट दिया जाए, कुछ दिया जाए, रिवॉर्ड दिया जाए तो होगा ही। अमूर्त चिंतन की योग्यता किस आयु में विकसित होती है? फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, ये भी पियागेट थ्योरी से है। अच्छे मानसिक स्वास्थ्य की विशेषताएं नहीं है, कौन सी विशेषता नहीं है? निगेटिव है, तो यहाँ पे आ जाएगा मेंटल कॉन्फ्लिक्ट, सी नंबर। मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान के कार्य नहीं है, ठीक है, तो the function of mental health science are not treatment of genetic disease, आनुवांशिक रोग को नहीं ट्रीट करते हैं, बाकी ये तीनों करते हैं। शिक्षक का मानसिक स्वास्थ्य प्रभावित होता है तीनों से, तो ये आंसर डी। मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा करने वाली युक्तियां कहलाती हैं डिफेंस मैकेनिज्म, ए नंबर। आवश्यकताओं की काल्पनिक पूर्ति को कहा जाता है दिव्य स्वप्न यानी डे ड्रीमिंग, यानी कि मुझे लग रहा है कि मुझे कार लेना है और मैं सपने में ही, इमेजिनेशन में कार ले रही हूँ, तो ये डे ड्रीमिंग होती है, ये आप लोगों का दिव्य स्वप्न। व्यक्ति द्वारा समायोजन के लिए इच्छाओं को दबा देना कहलाता है रिप्रेशन। किशोरावस्था पर शहरीकरण के सकारात्मक प्रभाव नहीं है, देखो सकारात्मक नहीं है, ज्यादातर निगेटिव दिया है आप लोग को फंसाने के लिए, तो इंक्रीज इन चाइल्ड लेबर, बाल श्रम में वृद्धि है, सकारात्मक नहीं है, बाकी सब पॉजिटिव है।
किशोरावस्था पर शहरीकरण के नकारात्मक प्रभाव नहीं है, ठीक है, तो हायर एजुकेशन, हायर एजुकेशन मिलता है, ये नकारात्मक नहीं होगा, है ना। संप्रत्यय वे विचार है जो वस्तुओं, घटनाओं, गुणों आदि का उल्लेख करते हैं, ये कथन किसका है? वुडवर्थ। एरिक्सन के अनुसार अहम पहचान बनाम भूमिका संभ्रांति संघर्ष का समाधान करने पर कौन सी मनोसामाजिक शक्ति विकसित होती है? फिडिलिटी यानी कर्तव्य निष्ठा। जब ये वाला जो चीज है वो किशोरावस्था में आता है, जब बच्चे में सब कुछ अच्छे से डेवलप होता है तो बच्चे में खुद से एक फिडिलिटी आती है अपने काम को लेकर के, वो एक बोल सकते हो डेडिकेशन, कर्तव्य निष्ठा। मानसिक रोगों को का मनोवैज्ञानिक उपचार कहलाता है मनोचिकित्सा, या जो इसको करता है उसको मनोचिकित्सक कहते हैं, और जो जिस तरह से किया जाता है वो मनोचिकित्सा होता है। मानसिक रूप से स्वस्थ बालक का गुण है ऑल ऑफ the above. बच्चा बर्दाश्त भी करता है, सहनशीलता होती है, आत्मविश्वास होता है, इमोशनली जो है मैच्योर होता है। निम्नलिखित में से कोलबर्ग के नैतिक विकास को उत्तर परंपरागत स्तर की विशेषता नहीं है। ये लास्ट वाला लेवल है, ठीक है, लास्ट वाले लेवल में कौन सी इसमें से विशेषता नहीं आएगी, तो ये आप लोग का हो जाएगा ओबीडियंस ओरिएंटेशन, आज्ञा पालन अभिमुखता, क्योंकि ये तो फर्स्ट लेवल का है, फर्स्ट लेवल का है तो इसलिए ये वाला नहीं होगी। प्रत्यय के प्रकार हैं मूर्त प्रत्यय या अमूर्त प्रत्यय, दोनों होता है। वाइगोत्स्की के अनुसार बाल विकास है a product of social interaction, ये मैंने आप लोग को पहले ही बताया था। समीपस्थ विकास के क्षेत्र की अवधारणा किसके द्वारा दी गई है? वाइगोत्स्की, जेडपीडी की है ये। वाइगोत्स्की के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कारक सीखने को प्रभावित नहीं करेगा? तो यहाँ पे आ जाएगा स्टिमुलस रिस्पॉन्स एसोसिएशन, बाकी ये तीनों, ये दोनों जो है वाइगोत्स्की के अनुसार करते हैं। वाइगोत्स्की के अनुसार कौन से कारक बालक के विकास को प्रभावित करते हैं? तो ये तीनों हो जाएंगे, तो आंसर डी। वाइगोत्स्की ने दिया है एमकेओ, जेडपीडी या स्काफोल्डिंग, तो डी, तीनों दिया है। घनिष्ठता विपरीत अकेलापन स्तर किस सिद्धांत में है? आप ये आपके एरिक्सन एरिक्सन थ्योरी से है, तो ये आपका साइकोसोशल थ्योरी में आ जाएगा। बाल विकास की प्रक्रिया प्रारंभ होती है गर्भ से, ये तो हमारा फर्स्ट ही क्वेश्चन था पीडीएफ का। दो से छह वर्ष की अवस्था क्या कहलाती है? दो से छह साल, याद रखना, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका प्री Childhood, और ये Childhood आप लोग का तो पूरा ले लेता है, और उस Childhood को तीन पार्ट में यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है, तो ये आप लोग का दो से छह साल हो जाता है, ये आप लोगों का छह से नौ साल या सात से नौ साल रखो, और ये नौ से आपका बारह साल हो जाता है। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर। ये वाला बताया भी गया था।
दो से आठ वर्ष की आयु वर्ग के बालकों के विकास के पैटर्न में क्रियात्मक, सामाजिक, भावनात्मक, संज्ञानात्मक और डैश शामिल है। देखो इसमें ना आंसर मैंने जो सर्च किया है तो मुझे ये कम्युनिकेशन स्किल मिला है, ठीक है। लैंग्वेज स्किल भी मुझे कहीं कहीं लग रहा है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल में भाषा भी आ ही जाएगी I think, इसलिए मैं इसको बी नंबर कर रही हूँ। तो थोड़ा सा इसमें मैं ना सेवेंटी एट्टी परसेंट श्योरिटी बोलूंगी, अगर आपको कुछ और लग रहा है तो आप बता सकते हो। वृद्धि और विकास की प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो आपका बी नंबर होगा, ग्रोथ नेचुरल है एंड डेवलपमेंट को एक्सटर्नल इंटरवेंशन की जरूरत होती है, ठीक है। मैच्योरेशन is परिपक्वता है, तो डेवलपमेंटल प्रोसेस है। निम्नलिखित में से किशोरावस्था का दूसरा नाम नहीं है। देखो बाकी तीनों नाम है तो चौथा नाम जो स्मार्ट एज दिया है वो नहीं होगा, इसको हम लोग एलिमिनेशन मेथड बोलते हैं, है ना। निम्नलिखित में से विकास का कौन सा सिद्धांत गलत है? कौन सा सिद्धांत गलत बता रहा है, ठीक है। तो development is the result of coincidence, coincidence इसमें कुछ नहीं होता है, सब कुछ फिक्स है। शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था सब कुछ फिक्स है, तो आंसर बी नंबर नहीं है पूछा है, ठीक है। किशोरावस्था की प्रमुख समस्याएं हैं, ठीक है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन है, इंटेंसिफिकेशन है, फिर आप लोग का प्रॉब्लम विथ रिगार्ड है, तो डी नंबर। नगरीकरण प्रभावित करता है बालकों को, किशोरों को, महिलाओं को, तो यहाँ पे डी हो जाएगा, एंटायर पॉपुलेशन को। आर्थिक परिवर्तन से किशोरों किस, किशोरावस्था में प्रभावित हो रही है। आर्थिक परिवर्तन से क्या हो रहा है भाई? तीनों हो रहा है, ठीक है। वर्क स्टाइल भी चेंज हो रहा है, सोच भी, एजुकेशन भी। नगरी महिलाओं को दिशा दे रहा है नगरीकरण, तो ये भी ऑल हो जाएगा, D number. And the last hundred number question हमारा है, नगरीकरण और आर्थिक परिवर्तन सहायक है, तो ये भी डी हो जाएगा, all of the above. To provide education by modern technology, to provide better life facilities, to overcome traditional thinking, रूढ़िवादी सोच से। यहाँ पे ट्रेडिशनल की जगह स्टीरियोटाइप होना चाहिए इंग्लिश में, क्योंकि हम अपने ट्रेडिशन से पीछे नहीं जा रहे, स्टीरियोटाइप से जा रहे। जो भी हो आंसर आपका यहाँ पे डी नंबर होगा। तो ये आप लोग को रहा childhood and growing up का जो है Answer Key. कल आप लोगों का जैसे कंटेम्प्रेरी का एग्जाम होगा उसका भी Answer Key मिलेगा। कंटेम्प्रेरी को लेकर वीडियो दे दिया गया है, बहुत जल्द आप लोगों को पी डी एफ जो है टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना वहां पर। और कल का पेपर टफ होगा, मैं ऑलरेडी बता रही हूँ, अभी ये नहीं कि आज का पेपर इजी हो गया तो अच्छे से हंसी खुशी कर लो, क्योंकि एक पेपर टफ करता है, तीन पेपर में से Childhood, कंटेम्प्रेरी और लर्निंग एंड टीचिंग में से एक पेपर टफ होगा और ज्यादा चांस है कंटेम्प्रेरी का। तो कंटेम्प्रेरी में आउट ऑफ सिलेबस भी पढ़ो, सिलेबस से भी पढ़ो, आपको जितना चीज दिया गया है वो जरूर से जरूर करके जाओ। तो कल फिर मिलेंगे, till then take care everyone and all the best for your tomorrow exam.